Hello friend, welcome to my channel. आज हम न्यू पैटर्न में salwar Mohari design बनाएँगे। उसके लिए हमें चकोर शेप में कपड़ा लेना है। इस कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पर लगाएँगे। बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक कपड़े को फोल्ड करके हमें ऐसे ज्वाइंट करना है और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। हमें इस डिज़ाइन की एक लंबी सी लाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। ये जो हमने डिज़ाइन फ्रेंड बनाई है, इसकी लंबाई आपको अपने सलवार का जो मोहरी है उसके चौड़ाई के बराबर लेना है। अब हम थर्माकोल का ऐसा बबल लेंगे। ये नज़दीकी सिंगार के दुकानों पे आपको इजीली मिल जाएगा। कोई एक साइज का हम बबल लेंगे और इसे हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे। धागे की मदद से हमें कपड़े को अच्छे से लॉक करके यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। सेम साइज का हम ऐसी ढेर सारी पोटली की डिज़ाइन बना लेंगे। पोटली डिज़ाइन बनाने के बाद इन सारे डिज़ाइन को हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है। ये देखिए, एक के बाद एक सारे डिज़ाइन को ऐसे लगाकर सिलाई चला लेंगे। ये बहुत ही इजी तरीका है इस डिज़ाइन को तैयार करने का। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद यहाँ किनारे की साइड से हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद इस डिज़ाइन के लंबाई के बराबर हमें एक कपड़ा लेना है। ये देखिए, कपड़े पे हमने बकरम को चिपकाया है। डिज़ाइन की लंबाई और कपड़े की लंबाई दोनों सेम है। बकरम की चौड़ाई हमने ढाई इंच ली है। ये देखिए, दोनों साइड से हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड कर देना है। अब हम कपड़े के एक साइड में दूसरे कलर के धागे से ऐसे सिलाई चला लेंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी पे आपको दूसरे कलर के धागे से ऐसे सिलाई चलानी है। तो ये देखिए, सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब ये देखिए, हम इस कपड़े को बीच में से ऐसे फोल्ड करेंगे। यहाँ से अच्छे से आपको फोल्ड कर लेना है कपड़े को ऐसे, और जो हमारा पोटली वाला मोहरी डिज़ाइन था वो लेना है। इस डिज़ाइन में हम ये वाले डिज़ाइन को ऐसे लगाएंगे। यहाँ पर दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करते हुए हमें यहाँ से सिलाई चलानी है। सिलाई चलाते समय जो हमारा लंबी लाइनिंग वाला कपड़ा है उसे थोड़ा टाइटली खींचिएगा।
तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने दोनों डिज़ाइन को अच्छे से ज्वाइंट कर लिया है। दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करने के बाद अब हम सलवार का कपड़ा लेंगे। सलवार के कपड़े में हमने मोहड़ी की चौड़ाई एक साइड से साढ़े सोलह इंच ली है। आप अपने हिसाब से कम बेसी कर सकते हैं। अब हम कपड़े को ओपन करके इसमें चूनट बनाएंगे। चूनट का साइज आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अगर आप छोटा-छोटा चूनट पसंद करते हैं तो आप छोटा-छोटा चूनट भी ले सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से चूनट बनाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें मोहड़ी का डिज़ाइन लेना है। डिज़ाइन को हम सलवार के कपड़े में ये देखिए ऐसे ज्वाइंट करेंगे। चूनट को हमने डिज़ाइन के अंदर की तरफ लगाया है। अब हम दोनों कपड़े को ज्वाइंट करने के लिए यहाँ से सिलाई चलाएंगे। सिलाई चलाते समय हमें कपड़े को ज़्यादा टाइटली नहीं खींचना है। तो ये देखिए फ्रेंड, ऐसे आपको सिलाई चला लेनी है। अगर आपको मेरी ये डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद हम चूनट को अच्छे से इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने के बाद फ्रेंड हमारा मोहड़ी का ये डिज़ाइन कंप्लीट हुआ। आपको हमारा ये सलवार मोहड़ी का डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम आपके कमेंट का वेट करते हैं। ये देखिए हमारा सलवार मोहड़ी का डिज़ाइन पंद्रह इंच चौड़ा है। आप अपने हिसाब से कम बेसी कर सकते हैं।